NAMASKAR, VS KITCHEN में आपका स्वागत है। तो कैसे आप सब? उम्मीद है सब अच्छे से होंगे। तो मिल रहे हैं एक और नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाएंगे टमाटर की बहुत ही खट्टी मीठी Tasty चटाकेदार चटनी। और ये आप जैसे सब्जी से मन उब जाता है तो आप किसी भी टाइम फटाफट ट्राई बना के रेडी कर सकते हैं, बहुत ही Tasty बनती है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए मैंने ये पाँच से छः टमाटर लिए हैं, इनको मैंने अच्छे से धो लिया है। तो चलिए अब इन्हें हम इस तरह से बीच में से काट लेंगे, हल्का हल्का निशान लगा देंगे। और जब भी आप ये चटनी बनाएं तो टमाटर हमारे जो हैं आप लाल ही लें और जितना चाहे आप उतनी बना सकते हैं। मैं यहाँ पे फ़िलहाल पाँच से छः टमाटर की बना रही हूँ। तो चलिए टमाटर को हमने बीच में से काट लिया। पानी मैंने पहले ही यहाँ पे गर्म होने के लिए रख दिया था। तो ये टमाटर हम पानी में डाल देंगे और इन्हें हम पाँच मिनट के लिए उबाल लेंगे। आप चाहे तो उबाल के बना सकते हैं, वरना आप ऐसे भी बना सकते हैं। इनको भून पे गैस पे थोड़ा सा रोस्ट करके। तो लीजिए टमाटर हमारे जो है बॉयल हो गए। इनका छिलका मैंने उतार लिया, ठंडे हो गए ये। और छिलका उतार के आप इन्हें काट के मिक्सी के जार में डाल लें, क्योंकि हम इसकी जो है प्यूरी बनाएंगे। इनका बीच का पार्ट हटा दें आप। आप यकीन मानिए बहुत ही Tasty चटनी बन के रेडी होती है। एक बार बना के ज़रूर देखिएगा। तो चलिए इनकी हम प्यूरी बना के रेडी कर लेते हैं। प्यूरी मैंने बना ली है। तो अब हम चटनी की तैयारी करते हैं। यहाँ पे मैंने एक चम्मच लिया है तेल। तेल हमारा गर्म हो गया है। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ आधी छोटी चम्मच जीरा और आधी छोटी चम्मच लिया है मैंने राई, सरसों के दाने और आधी छोटी चम्मच लिया मैंने सौंफ। ये भी आप ज़रूर ऐड करें, बहुत ही Tasty चटनी बनेगी इससे, फ्लेवर बहुत बढ़िया आता है। तो दो पिंच लिए मैंने हींग। ये जो मसाले हमारे रोस्ट हो गए हैं तो अब हम इनमें ऐड कर देंगे प्याज। यहाँ पे मैंने एक प्याज लिया बारीक कटा हुआ, इनको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो देखिए प्याज हमारा जो है सॉफ्ट हो गया है। तो अब हम यहाँ पे ऐड कर देंगे एक इंच अदरक का टुकड़ा मैंने ग्रेट कर लिया है। आप चाहे तो यहाँ पे पाँच से छः कलियाँ लहसुन की भी डाल सकते हैं, पर मैं यहाँ पे सिर्फ अदरक और हरी मिर्ची डाल रही हूँ। एक लिया मैंने हरी मिर्च काट के। तो इनको हम हल्का सा भून लेंगे। हमने यहाँ पे जो ये प्याज है इनका कलर ज़रा चेंज नहीं करना है, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। तो यहाँ पे मैं ऐड कर रही हूँ वन फोर टी स्पून हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच धनिया पाउडर और इनको हम गैस की फ्लेम स्लो करके भून लेंगे। और यहाँ पे मैं डाल दूँगी आधी छोटी चम्मच गरम मसाला। यहाँ पे आप गैस की फ्लेम को स्लो रखें, क्योंकि हमने मसाले भूनने हैं, ज़्यादा नहीं ये जलने नहीं चाहिए मसाले हमारे बिल्कुल भी। तो यहाँ पे एक चम्मच मैं इसमें पानी डाल दूँगी। तो देखिए मसाले हमारे परफेक्ट भुन गए हैं। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हमने टमाटर की प्यूरी रेडी कर रखी है। तो चलिए इन्हें हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे मसाले के साथ।
और अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। और प्लीज़ साथ में दिए गए बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आपके पास मेरी रोज़ आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन पहुँच सके और आप उसे देख पाएँ। तो जिस जार में हमने ये टमाटर पीसे थे उसमें मैंने थोड़ा सा पानी ऐड करके इसमें डाल दिया है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक, क्योंकि नमक अभी तक हमने नहीं डाला था। आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा। मैंने यहाँ पे एक छोटी चम्मच नमक डाल दिया है और उसे अच्छे से हमने कर लिया मिक्स। तो फ्रेंड्स, अब मैं इसमें ऐड करूँगी पानी। तो यहाँ पे मैं लगभग तीन बड़े चम्मच पानी डालूँगी, क्योंकि पानी यहाँ हम जितना इसमें पानी डालेंगे उतना ही हमें इसे ज़्यादा पकाना पड़ेगा। तो हम इसे ढक के दस मिनट के लिए पकाएंगे। तो मैंने यहाँ पे कम ही पानी ऐड किया था। देखिए अभी इसमें पानी पका तो बाकी है, तो अभी हम इसे और ढक के पकाएंगे। लीजिए, पानी लगभग इसमें थोड़ा ही बचा है। तो अब हम इसमें ऐड कर देंगे गुड़, क्योंकि हम ये खट्टी मीठी बना रहे हैं। अगर आप मीठी चटनी नहीं बनाना चाहते तो गुड़ को स्किप कर दें। तो लीजिए, मैंने यहाँ पे एक चम्मच लिया था गुड़ और इसे हमने अच्छे से मिक्स कर लिया है। तो अब हम इसे ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे। और एक बार आप इस रेसिपी को ट्राई करके देखिएगा, बहुत ही Tasty और यम्मी चटनी बन के रेडी होगी। लीजिए, जो इसका पानी है लगभग सूख गया। देखिए कितनी गाढ़ी हमारी खट्टी मीठी Tasty चटनी बन के रेडी हो गई है। तो अब हम ऊपर से डाल देंगे इसमें हरा धनिया। इससे क्या है, सब्जी या चटनी जो भी हो उसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है हरा धनिया के साथ, और देखने में भी कितनी बढ़िया लग रही है। अब मैंने गैस की फ्लेम कर दिया बंद। देखिए कितनी गाढ़ी खट्टी मीठी Tasty चटनी हमारी रेडी हो गई है। आप इसे परांठे के साथ, रोटी के साथ या सब्जी के साथ साइड में भी ले सकते हैं। आप इसे फ्रिज में बना के रख सकते हैं, ब्रेड पे भी लगा के खा सकते हैं। बच्चे जैसे आनाकानी करते हैं, बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि khatti Meethi chutney. और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो कल फिर मिलेंगे किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।